So hey, drawing on notebook paper, so let's do it! So, यहाँ पर मैं एक classmate का छोटा सा notebook ले रहा हूँ, जिसे मैंना ideas और notes लिखने के लिए यूज़ करता हूँ, इसी में से हम एक paper ले लेंगे, यहाँ पर मैं यहाँ पर 55 रुपीज का charcoal pencil यूज़ कर रहा हूँ, इसके अंदर तीन charcoal pencil दाते हैं, hard, medium, soft, सबसबले मैं यहाँ पर outline को draw करने के लिए hard charcoal pencil का यूज़ करूँगा, आजकी इस drawing में मैं एक बना रहा हूँ, realistic type का eyes, तो आप इस वीडियो का end तक देखें और आप बताएं कि आप कोई drawing कैसा लगा, outline complete होने के बाद मैं यहाँ पर एक sand paper ले रहा हूँ, उसके ओपर मैंने soft charcoal pencil को मैंने rub किया है, then जो powder है उसे मैंने makeup brush के ओपर लिया है, और उसे मैं base shading कर रहा हूँ, then darker areas के लिए मैं वापस से shading करूँगा, या फिर मैं directly soft charcoal pencil का use करूँगा, darker shades apply कर देने के बाद यहाँ वापस से shade कर दूगा makeup brush से, end में थोड़े से highlights देने के लिए मैं यहाँ नीटेबल eraser का use करूँगा, and then और थोड़े से highlights देने के लिए मैं यहाँ पर control eraser का use करूँगा, shiny areas को apply करने के लिए मैं यहाँ पर correction pen का use करूँगा, So, हमारा drawing कम्प्लेट हो चोगा, तो दू लाक, शेर और सब्सक्राइब और मोर वीडियो थैंक यू फर वाचिंग